मध्यप्रदेश के इन जिलों में अगले 24 घंटों में भारी बारिश की चेतावनी। तो स्वागत है आपका MP NEWS LIVE में और मैं हूं आपका होस्ट दोस्त कुलदीप पांडे। दर्शकों, आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं मध्यप्रदेश के इन जिलों में अगले 24 घंटों में बारिश के अलर्ट के विषय में। क्या है पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। दर्शकों, आपको बता दें, बारिश और तापमान में लगातार हो रही गिरावट के चलते मध्यप्रदेश के मौसम में बार बार बदलाव देखने को मिल रहा है। प्रदेश में ठिठुरन बढ़ गई है और कई जिलों में घना कोहरा भी देखने को मिल रहा है। इसी कड़ी में कल बुधवार को भी फिर से मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया, जिसके अंतर्गत आज रीवा, शहडोल संभाग के अलावा आधा दर्जन जिलों में बारिश की संभावनाएं जताई गई हैं। पिछले 24 घंटों में भी कई जिलों में बारिश हुई। इसके साथ ही वहीं ग्वालियर में मंगलवार के भी जो है सबसे सर्द रही थी, इसे सीजन का सबसे कोल्ड डे कहा गया। ग्वालियर में 6 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चली हवा ने रात में ठिठुरन बढ़ा दी है। अच्छा, क्या आइए जान लेते हैं क्या कहता है मौसम विभाग। तो मौसम विभाग की माने तो कल बुधवार को और आज रीवा, शहडोल संभाग समेत 8 जिलों में गरज चमक के साथ और कहीं-कहीं पर मावठा गिरने की संभावना है, जिसमें अरब सागर मध्यप्रदेश, अरब सागर में मध्यप्रदेश और राजस्थान पर बने तीनों सिस्टम से लगातार नमी आ रही है, जिसके चलते बारिश हो रही है। विभाग की माने तो आज देर शाम तक इसके कमजोर होने की संभावना है, जिसके वातावरण में नमी कम होने होगी और शुष्कता बढ़ेगी और फिर कड़ाके की ठंड बढ़ेगी। आने वाले दिनों में शीतलहर चलेगी, चलने भी चल, संभावना है। आने वाले एक दो दिनों में तापमान में और गिरावट देखने को मिल सकती है। नए साल में रहेगा 12 दिन तक कोल्ड डे। आइए जान लेते हैं कौन कौन से जिलों में गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने के आसार हैं। इनकी बात करें तो शहडोल और रीवा संभागों के जिले और कटनी, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, दमोह, छतरपुर, सागर, सागर और विदिशा जिले में गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। अब जान लेते हैं सुबह के समय हल्के से मध्यम कोहरा रहने की संभावना है। तो चंबल और ग्वालियर संभागों के जिलों के साथ उज्जैन, भोपाल, शाजापुर, आगर, सीहोर, रतलाम, इंदौर इनमें मध्यम कोहरा रहने की संभावनाएं जताई गई। अब जान लेते हैं सुबह के समय मध्यम से घना कोहरा कौन कौन से जिलों में रह सकता है। तो इन जिलों की बात करें तो छतरपुर, टीकमगढ़, सागर, जबलपुर, नरसिंहपुर, नरसिंहपुर में घना कोहरा रहने की संभावना है।